हेलो दोस्तों, कैसे हो भाई आप सभी? सभी को गुड मॉर्निंग, सभी को जय हिंद, सभी को राधे राधे। दोस्तों आज के इस क्लास के अंदर दोस्तों आपके एग्जाम में जो परसेंटेज प्रतिशत प्रश्नावली इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछे जाते हैं indain army एग्जाम में, कुछ ही टाइप के क्वेश्चंस बनते हैं, उन सभी के बारे में दोस्तों हम डिस्कस करेंगे। इसलिए पेन और कॉपी आप साथ में लेकर बैठना, आपको भी दोस्तों वो क्वेश्चन चेक करना है कि आपको आता है या नहीं आता। और इसमें कुछ क्वेश्चन हमने वो लिए हैं जो कि पिछले 2019 के अंदर indain army के एग्जाम में दोस्तों पूछे गए थे, ताकि आपको लेवल का भी पता रहे। अगर आपके एग्जाम में दोस्तों परसेंटेज अगर क्वेश्चन पूछा जाएगा, ये हमारा पार्ट फर्स्ट है, ठीक है। हम दो पार्ट के अंदर दोस्तों प्रतिशत प्रश्नावली आपके कंप्लीट करवा देंगे, ठीक है। ज़्यादा हम आपको इसमें बेसिक नहीं समझाएंगे, डायरेक्ट क्वेश्चन के बारे में डिस्कस करेंगे, क्योंकि आप सभी को पता है कि हम GK GS पढ़ाते हैं। लॉकडाउन का टाइम है, इसलिए मैथ के टीचर है वो अभी यहाँ पर है नहीं, तो सोचा क्यों ना आपकी मतलब एग्ज़ाम डेट भी पास में आ रही है तो हम आपको थोड़ा बहुत पढ़ा देते हैं, बता देते हैं किस तरह की आपको तैयारी करनी है। बाकी आपको Maths & Reasoning का पूरा सिलेबस हल सहित पीडीएफ के अंदर हम आपको प्रोवाइड करा देंगे, ठीक है। जो आपके Sandeep ji sir है उनके द्वारा जो यहाँ पर ऑफलाइन क्लासों को जो उन्होंने मैटर पढ़ाया है वो हम आपको जितने भी टाइप आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनते हैं उन सबको दोस्तों पीडीएफ के थ्रू हम मैटर प्रोवाइड करा देंगे। प्लस आपको प्रैक्टिस के लिए भी अदर इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी हम जो पीछे indain army के एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन है मैथ के, रीजनिंग के, वो भी दोस्तों हम आपको प्रोवाइड करा देंगे, ठीक है। तो ज़्यादा बातें ना करते हुए दोस्तों हम फाइनली अपने सेशन की तरफ बढ़ते हैं। जिसने लाइक नहीं किया लाइक कर देना, कभी कभार अगर टाइम मिलेगा तो हम आपकी और क्लास ले लेंगे। अभी टाइम था, क्लास टीचर थे नहीं, उन्होंने कहा कि भाई आज अपनी क्लास नहीं होगी, तो हमने सोचा चलो अपने जवानों की क्लास आज हम ले लेते हैं, उनको मैथ के बारे में थोड़ा बहुत पढ़ा देते हैं, ठीक है। अगर आपको क्लास अच्छी लगेगी तो बीच बीच में एक दो वीडियो और आते रहेंगे, ताकि आपको इसी अकॉर्डिंग दोस्तों तैयारी करनी है, आपकी सफलता में कोई दिक्कत ना होगी, ठीक है। एक बार पुनः सभी को जय हिंद। जिसने लाइक नहीं किया लाइक कर देना। बढ़ते हैं दोस्तों अपने फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ। फर्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, सात बट्टे चौदह को प्रतिशत में बदलो। सात बट्टे चौदह को प्रतिशत में बदलो। आप सोच रहे होंगे कि सर भला इतना इजी क्वेश्चन थोड़ी आता है। मेरे दोस्त ये क्वेश्चन 26 अक्टूबर 2019 को indain army के एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। अगर आपका भी एग्जाम होगा तो प्रतिशत से ऐसा ही क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाएगा, उसकी संख्या चेंज हो सकती है, बाकी दोस्तों तरीका यही रहेगा। सात बट्टे चौदह को प्रतिशत में बदलो, इसका राइट आंसर क्या होगा ये आप बताइए। जिसको नहीं पता है वो अपने मोबाइल फोन की स्क्रीन पे देखिए दोस्तों। इसने बोला है कि सात बट्टे चौदह को प्रतिशत में बदलो, सात बट्टे चौदह को प्रतिशत में बदलो। प्रतिशत में बदलोगे तो दोस्तों क्या करना है, इसको मल्टीपल आपको सौ से करना होगा, ठीक है। सात से चौदह कितने बार कटेगा, दो बार कटेगा। और सौ में दोस्तों जब आप दो का भाग लगाओगे तो दोस्तों इसका राइट आंसर है ये दोस्तों पचास प्रतिशत आ जाएगा। इसमें जो ऑप्शन सी बता रहे हैं वो बिल्कुल राइट बता रहे हैं। अब दोस्तों आपको क्या करना है, कि जितने भी इस टाइप के जो क्वेश्चंस बनते हैं उनको आपको तैयार करना है, ठीक है ना। हम यहाँ पर आपको फालतू के क्वेश्चन एक भी नहीं करवाएंगे, ये मेरे दोस्तों ध्यान रखना। अगर आपके ज़्यादा कमेंट्स आए कि सर और डीपली करो और डीपली करो तो भाई क्लास ही बंद कर देंगे, ठीक है ना। और डीपली आप स्वयं पढ़ लेना, क्योंकि हमारा टारगेट ये नहीं है कि हम आपको आए और पढ़ा के चले जाएं। हमारा मकसद ये है कि आपको इस बार indain army की वर्दी पहनानी है, क्योंकि दोस्तों ऐसा मौका हमें भगवान बार बार नहीं देता indain army के एग्जाम में बैठने का, क्योंकि इसका फिजिकल मेडिकल है, ये जो बंदा करता है उसी को पता है कि कितना कठिन है, ठीक है ना। इसलिए रिस्क नहीं लेना है, जो बता रहे हैं उस पर विश्वास कीजिए और उसी अकॉर्डिंग अपने एग्जाम की तैयारी कीजिए, ताकि आपकी सफलता में दोस्तों कोई भी दिक्कत नहीं होगी। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, यदि किसी संख्या का सात प्रतिशत पैंतीस है तो वह संख्या क्या है। अगर आपको विश्वास नहीं होता कि सर पता नहीं कैसे क्वेश्चन करवा रहे हैं, तो आपका दोस्त, आपके रिलेटिव या फिर आपका छोटा या बड़ा भाई अगर भारतीय सेना के अंदर है, आपका फादर है, तो आप उनको ये वीडियो शेयर करके आराम से पूछताछ कर सकते हो कि सर हमारे एग्जाम में क्या ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं या नहीं पूछे जाते हैं। तो आपको वो यही कहेंगे कि अगर आर्मी की तैयारी करता है तो इसी अकॉर्डिंग आपको तैयारी करनी होगी, ताकि आपकी सफलता में कोई दिक्कत ना होगी। ये मेरा वादा है आपसे। दोस्तों इसका राइट आंसर क्या होगा, अपने कॉपी के अंदर आप मिलाइए, तब तक जिसको नहीं आता है वो अपने मोबाइल के स्क्रीन पे देखिए। इसने पूछा है कि यदि किसी संख्या का सात प्रतिशत पैंतीस है, संख्या आपके पास नहीं है दोस्तों, संख्या को आप अक्ष मान लीजिए, ठीक है। अक्ष का सात प्रतिशत दोस्तों, प्रतिशत हटाओगे नीचे क्या लगेगा सर, आपको पता है कि सौ लगेगा, प्रतिशत हटाएंगे। बराबर में इसमें दे रखा है दोस्तों पैंतीस, ठीक है, आप, आप सभी को पता है दोस्तों बराबर में इसने पैंतीस दे रखा है, तो ये सौ दोस्तों ऊपर चला जाएगा तो किस में हो जाएगा, ये मल्टीपल में हो जाएगा। तो दोस्तों आप इसको लिख लीजिए पैंतीस इंटू दोस्तों सौ लिख दीजिए, और ये सात है ये दोस्तों इसके नीचे आ जाएगा, तो ये वैल्यू है दोस्तों ये अक्ष के बराबर आ जाएगी। सात से दोस्तों पैंतीस है, ये दोस्तों पाँच बार कटेगा और पाँच और आप हंड्रेड को मल्टीपल करोगे तो दोस्तों पाँच सौ है, इसका राइट आंसर आ जाएगा। इसमें जो ऑप्शन सी बता रहे हैं वो बिल्कुल राइट बता रहे हैं दोस्तों। समझ में आ रहा है जितना पढ़ा रहे हैं भाई, अगर समझ में आ रहा है तो क्लास से और भी आपके कभी कभार टाइम मिलेगा तो और ज़्यादा ले लेंगे, ठीक है। बाकी इसी अकॉर्डिंग आपको तैयारी करना है। और जिसने पहले indain army का एग्जाम दिया है उसको तो पता है कि भाई ऐसे ही क्वेश्चन indain army के एग्जाम में पूछे जाते हैं। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या कहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि अड़सठ अस्सी से कितना प्रतिशत कम है। indain army exam 2019 का पूछा हुआ क्वेश्चन है ये। अड़सठ अस्सी से कितना प्रतिशत कम है, आप प्रश्न के अंदर देखिए कि कितना कम है, यहाँ पर कितना कम है, इनका अंतर आपको देखना है। संख्या चाहे कितनी भी हो, अगर ऐसा क्वेश्चन आ जाए कि कितना कम है कितना ज़्यादा है, तब आपको क्या करना है, यहाँ पर जो संख्या दे रखी है इनका अंतर देखना है। इनका अंतर कितना है दोस्तों, ट्वेल्व, बारह का इनका अंतर है।
फिर दोस्तों हमेशा जिस संख्या के पास में से, का, के, की ऐसा शब्द अगर लिखा हुआ है तो उसी संख्या को उठा के यहाँ से इसके नीचे भाग में रख देना है। रख दीजिए इसके भाग में दोस्तों, इसको रख दीजिए। अस्सी को आप यहाँ पर रख दीजिए। अब इसने बोला है कि कितना प्रतिशत कम है, तो दोस्तों प्रतिशत निकालने के लिए आपको क्या करना होगा, आप सभी को पता है कि सर प्रतिशत के लिए हमें सौ से मल्टीपल करना होगा, तो सौ से मल्टीपल कर लीजिए और इसको आप काट लीजिए। ये बीस से दोस्तों चार बार कटेगा, ये दोस्तों बीस से पाँच बार कटेगा, ये दोस्तों चार बारह से दोस्तों तीन बार कटेगा और तीन और पाँच का मल्टीपल करोगे तो पंद्रह प्रतिशत है, ये इसका राइट आंसर आ जाएगा। जिन्होंने ऑप्शन ए बताया है उन्होंने बिल्कुल राइट बताया है। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पंद्रह मिनट एक घंटे का कितना प्रतिशत है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, आप अपनी कॉपी के अंदर इसको मिलाइए। पंद्रह मिनट एक घंटे का कितना प्रतिशत है? दोस्तों इस प्रकार के क्वेश्चन आते हैं ना तो उनको ध्यान रखना। ये दोस्तों जो का लिखा हुआ है ना, ये दोस्तों जिस शब्द के आगे लिखा होगा ना वो हमेशा बट्टे में आएगा, बस इतना ध्यान रख लेना। क्वेश्चन आप दस सेकंड में कर दोगे। पंद्रह मिनट एक घंटे का कितना प्रतिशत है? दोस्तों मिनट दे रखा है तो घंटे को भी आपको मिनट में कन्वर्ट करना होगा। तो सबसे पहले पंद्रह मिनट इसमें दे रखा है, पंद्रह मिनट लिखिए। एक घंटे में कितना मिनट होता है? आप सभी कहोगे कि सर एक घंटे में साठ मिनट होता है, तो नीचे आपको क्या करना है, साठ लिख दीजिए। फिर दोस्तों इसमें बोला है कि कितना प्रतिशत है, तो आपको पता है कि प्रतिशत के लिए क्या करना है, सौ से मल्टीपल करना है। अरे यही तो उत्तर है मेरे दोस्त, इसको काट लीजिए, पंद्रह से साठ कटेगा चार बार और चार से सौ कटेगा पच्चीस बार। तो इसमें पच्चीस परसेंट जिन्होंने ऑप्शन डी बताया है उन्होंने बिल्कुल राइट बताया है। आपकी तैयारी दोस्तों बहुत ही अच्छी है। आपका एग्जाम चाहे छब्बीस अप्रैल या भविष्य में आपके दोस्त या कभी भी होता है ना, तो दोस्तों प्रतिशत से इसी लेवल से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अगर थोड़े और डीपली पूछे जाएंगे, क्योंकि ये हमारा पार्ट फर्स्ट है, अगर थोड़े बहुत डिफिकल्ट क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो हम पार्ट सेकंड के अंदर आपको करवा देंगे भाई, ठीक है। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। वो दोस्तों हम क्लास इसलिए नहीं लेते हैं कि फिर आप में से बहुत से लड़के कहेंगे कि सर जीके भी आप पढ़ाते हो, जीएस भी आप पढ़ाते हो, मैथ भी आप पढ़ाते हो, रीजनिंग भी आती है हमें, टेंशन ना लीजिए। indain army के एग्जाम में जो आपके चार पोर्शन पूछे जाते हैं ना, वो चारों पार्ट आते हैं, लेकिन एक टीचर पढ़ाता है ना वो मेरे दोस्त थोड़ा अच्छा नहीं लगता है, आपको भी नहीं लगेगा, ठीक है ना। इसलिए फिर आवाज़ सुन के सुन के बोर हो जाओगे सुबह से लेकर शाम तक। पंद्रह मीटर का पंद्रह प्रतिशत कितना है, सॉरी तीन मीटर का पंद्रह प्रतिशत कितना है, तीन मीटर का पंद्रह प्रतिशत कितना है, यहाँ पर आपको ध्यान रखना है।
ये का है ना दोस्तों, ये पंद्रह के पहले दे रखा है। मैंने आपको कहा कि पंद्रह के अगर बाद में अगर का के की सा से सी आता है तो उसको आपको भाग में रखना है, डिवाइड में। लेकिन दोस्तों अगर ये जिस शब्द के पहले अगर का के की आ जाता है तो उसको नीचे नहीं रखना है, उसको उसी संख्या के बराबर के अंदर आपको मल्टीपल में रखना है, ये आपको ध्यान रखना है। तो इसने बोला है कि तीन मीटर का पंद्रह प्रतिशत कितना होगा। आपको पता होगा कि एक मीटर में कितना सेंटीमीटर होता है। आप कहोगे कि सर एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होता है, तो आप इसको लिख दीजिए तीन मीटर, एक मीटर में कितना सेंटीमीटर होता है, आप कहोगे कि सर सौ सेंटीमीटर होता है। इसको आप डायरेक्ट तीन सौ भी लिखते हो, ठीक है, तीन सौ भी लिख सकते हो। चलो मैं तीन सौ लिख देता हूं। आप कहोगे कि सर तीन सौ एक मीटर में सौ मीटर होता है तो तीन में तीन सौ हो जाएगा, ठीक है भाई। अब यहाँ पर का दे रखा है, तो मैंने आपको कहा ना कि का अगर पहले दे रखा है तो आपको इस संख्या के आगे मल्टीपल के अंदर उस संख्या को लिख देना है। अब इसने बोला है कि पंद्रह प्रतिशत कितना है, तो दोस्तों प्रतिशत हटेगा तो नीचे क्या आएगा, आप कहोगे कि सर सौ आ जाएगा, प्रतिशत हटेगा तो। बस यही तो है, इसी को तो काटना है। दो जीरो से दो जीरो काट लीजिए, पंद्रह तिया कितना हो गया पैंतालीस सेंटीमीटर, क्योंकि आंसर है वो सेंटीमीटर में दे रखा है, तभी दोस्तों हमने इसको मीटर को सेंटीमीटर में कन्वर्ट किया है, ठीक है। अच्छा लग रहा है ना भाई, समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, साठ पैसे पांच रुपए का कितना प्रतिशत है। यहां पर दोस्तों ध्यान रखना का है ये दोस्तों बाद में दे रखा है, तो इसका मतलब क्या होगा, अगर बाद में दे रखा है तो उसको भाग में रखना है, अगर पहले में दे रखा है तो उसको मल्टीपल यानी गुणा में रखना है। तो यहां पर इसने पैसे दे रखा है, ठीक है ना, और आपको रुपये भी दे रखा है, तो क्या करना है, रुपये को पैसे में कन्वर्ट करना होगा। तो साठ पैसे आप लिख दीजिए ऊपर, फिर एक पैसे, एक रुपए में कितने पैसे होते हैं, आप कहोगे कि सर एक रुपए में सौ पैसे होते हैं, तो पांच रुपए के कितने सिक्के हो गए, कितने पैसे हो गए, तो ये हो गए भाई पाँच सौ हो गए, ठीक है। ये पाँच सौ क्यों लिखा आपको पता होगा, क्यों लिखा, क्योंकि पैसे दे रखे हैं। एक रुपए में कितने पैसे होते हैं, सौ होते हैं, तो पांच में कितने हो गए पाँच सौ, इसलिए हमने पाँच सौ लिखा है भाई, ठीक है, किसी को भी कंफ्यूज नहीं होना है। फिर प्रतिशत निकालना है तो मल्टीपल आप सौ से कर दीजिए, इसको काट लीजिए, ये दो बिंदी से दो बिंदी कट गई, और जब आप साठ के अंदर पाँच का भाग लगाओगे तो दोस्तों ये पूरा पूरा बारह बार जाएगा, यानी इसका ऑप्शन जिन्होंने ए बताया है बारह प्रतिशत, उन्होंने बिल्कुल राइट बताया है। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों दे रखा है ए बी से पच्चीस प्रतिशत अधिक है, तो बताओ बी ए से कितना प्रतिशत कम है। दोस्तों मैं आपको अभी बता देता हूं, इस क्वेश्चन को आप नोट कर लेना और इसको रट लेना, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में डेफिनेटली आएगा और इसकी संख्या भी दोस्तों चेंज नहीं होगी। इसके ऑप्शन में दोस्तों गड़बड़ी है, ध्यान रखना भाई, ठीक है ना। ऑप्शन यहाँ पर दूसरे टाइप हो गए हैं, ठीक है ना, ऑप्शन दूसरे टाइप हो गए हैं, कोई दिक्कत नहीं है, हम इसको सोल्व करा देते हैं। बाकी ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में डेफिनेटली पूछा जाएगा। ए बी से 25 प्रतिशत अधिक है तो बताओ बी ए से कितना प्रतिशत कम है। इस प्रकार के क्वेश्चन की एक ही ट्रिक है दोस्तों, ध्यान रखना कौन सी है। कितनी भी चाहे आपको वृद्धि कमी कितनी भी दे रखी है, आपको ऊपर एक ही ट्रिक लिखना है। ट्रिक आपको ये लिखना है दोस्तों, इसको छोड़ देना भाई, इसमें से नहीं होगा, ठीक है ना। कुछ लड़के सही बता रहे हैं, देख लीजिए भाई। ऊपर आपको लिखना है कमी, एक मिनट पेन नहीं चल रहा है भाई, यहां पर चल जाएगा कमी, ठीक है, कमी या वृद्धि, मतलब 100 प्लस माइनस आपको नीचे करना होगा। ऊपर जितनी भी आपको कमी या वृद्धि दे रखी है ना, उसको वैसी की वैसी, चाहे 20, 25, 50 लाख, 2 लाख जितनी भी दे रखी है उसको वैसे की वैसी आपको लिख देना है। नीचे आपको जितनी दे रखी है उसको दोस्तों 100 में प्लस कर देना है, अगर वृद्धि के लिए बोला है तो, अगर कमी के लिए बोला है तो माइनस में कर देना है। बाकी आपको कुछ भी नहीं करना है, इसके अंदर आपको मान रखना है। तो चलो मान रखते हैं, 25 प्रतिशत बोला है, 25 आपको ऐसा का ऐसा ही लिखना है, ठीक है। मल्टीपल 100 से करना है, ध्यान रखना, ठीक है। अब इसने अधिक बोला है तो 100 में 25 जोड़ोगे कितना होगा, आप कहोगे कि सर 125 होगा, ठीक है। प्रतिशत निकालना है तो मल्टीपल आपको 100 से करना होगा। 25 5 125 और 100 के अंदर 5 का भाग लगाओगे तो 20 इसका राइट आ जाएगा, 20 प्रतिशत, ठीक है। जिन्होंने 20 बताया है उन्होंने बिल्कुल राइट बताया है। ये दोस्तों हमारा पार्ट फर्स्ट था, ठीक है। अब दोस्तों हम पार्ट सेकंड के बारे में दोस्तों कल डिस्कस करेंगे, ठीक है। अगर आपको अच्छा लगा है तो आप इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों को शेयर कीजिए कि भाई अगर आप indain army की तैयारी करते हो तो आपको मैथ की जो तैयारी है वो ऐसी अकॉर्डिंग करनी होगी। चैनल पे नया है चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि आप सभी को पता है कि हमारी GK GS की क्लास शाम को 9 बजे होती है, सुबह स्पोर्ट्स की क्लास होती है। आज क्लास टीचर नहीं थे तो हमने आपको ये मैथ के कुछ क्वेश्चंस करवा दिए हैं। मैं उम्मीद करता हूँ आज की क्लास आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी नहीं लगी है तो हमें माफ़ कर देना भाई, और अच्छे लगाने की आपको कोशिश करेंगे। लॉकडाउन खुलने के बाद पे बोर्ड पे क्लास लगाएंगे, दूसरे टीचर से अवेलेबल करवाएंगे भाई, ठीक है। बाकी Maths & Reasoning GK GS का पूरा सिलेबस आपको पीडीएफ के थ्रू दोस्तों हम प्रोवाइड करा देंगे। किसी को भी indain army एग्जाम को लेकर टेंशन नहीं लेना है। जय हिंद, वंदे मातरम, खुश रहिए, मस्त रहिए।